गाइज सबसे पहले आपको सेटिंग्स में चले जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद गाइज आपको एक ओप्सन देखेगा प्राइवेसी का आपको प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है आपको एप लॉक पे क्लिक कर देना है जैसे गाइज आप एप लॉक पे क्लिक करेंगे आपको यह एप लॉक सेट करने के लिए पूछेगा तो गाइज यहां पर आप अपना एप लॉक का पासवर्ट सेट कर लीजिए गैस पासवर्ट सेट करने के बाद आपको यहाँ पर सारी एप सो हो जाएंगी जिससे आपको भी आप हाइड करना चाते हैं उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है गाइज यहाँ पर आपको नीचे है को अप्सें देखने को मिलेगा हाइड होम स्क्रीन आइकन आपको इस पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपकी स्क्रीन पर पॉप आएगा यहां पर आपको अपना एक्सेस नंबर सेट कर देना है जिसकी हेल्प से आप एक्सेस कर पाएंगे जो भी एक्सेस नंबर आप सेट करेंगे उसके आगे और पीछे आपको हैस लग मैंने अपना नमबर डाल दिया है स्टार्ट भी हैस से हुआ है और एंड भी हैस से हुआ है यह आपको दियान रखना है तीन सेकंड का यह वेट कर आएगा उसके बाद ओके पर आपको किलिक कर देना है और गाइस वो एप्स आपकी होम स्क्रीन से हाइड हो जाएगी अब गाइस उन एपस को आप एक्सेस कैसे करेंगे जो आपने हाइड की है उसके लिए आपको फॉन के डायलर में चले जाना है यहां पर आपको अपना एक्सेस नंबर डाल लेना है मैं अपना एक्सेस नंबर डाल लेता हूं एंड गाइस एक्सेस नंबर डालने के बाद यह देखिए hidden apps खुल गई हैं यहां से आप उन apps को direct open कर सकते हैं तो वस आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों के साथ share कर देना अगर नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेन क्योंकि मैं ऐसी helpful वीडियो बनाता रहता हूँ गाइस मिलता हूँ आपको next वीडियो में तब तक के लिए goodbye